हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Poco C51 phone में आप लोग bluetooth problem को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन में भी गाइस bluetooth problem देखने को मिल रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व करोगे, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों को एक नीचे ऑप्शन देखने को मिलेगा कनेक्शन एंड शेयरिंग का, ये वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हो। तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन होगा reset wifi mobile networks and Bluetooth, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं नीचे रीसेट सेटिंग्स है, तो रीसेट सेटिंग्स करने से यहाँ पर हमारा bluetooth सेटिंग्स भी रीसेट हो जाएगा। तो इसलिए हम रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका फ़ोन का जो पासवर्ड है वो डाल लेना है। डालने के बाद ओके का ऑप्शन आएगा, ओके पे क्लिक कर दीजिए। आपका जो bluetooth सेटिंग है वो यहाँ पर रीसेट हो जाएगा और आपका जो bluetooth problem है वो भी सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद भी अगर सॉल्व नहीं हो रहा तो मैं आप लोगों को और एक सेटिंग्स बता देता हूँ। उसके लिए यहाँ पर आप लोगों को सेटिंग्स में जाना है और नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे का ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स का, तो इस ऐप्स के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन देख सकते हैं मैनेज ऐप्स लिखा है, इस पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर से आप लोगों को bluetooth का ऑप्शन को ढूंढना है, आप लोग सर्च भी कर सकते हो और स्क्रॉल करके भी ढूंढ सकते हो। उसके बाद उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं नीचे क्लियर डाटा का ऑप्शन है, क्लियर डाटा पे क्लिक कर दीजिए, क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक कर दीजिए और ओके पे क्लिक कर दीजिए। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर क्लियर डाटा करने से आप लोगों का जो bluetooth problem है वो गाइस हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Poco C51 phone में bluetooth problem को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।